दोस्तों Flipkart Axis bank credit card अगर आपने अभी अप्लाई नहीं किया तो भाई कभी अप्लाई नहीं कर पाओगे। ध्यान रखना, अभी फाइनेंशियल एंड चल रहा है और भाई बैंक ये खुद चाह रहा है कि मेरे ज्यादा से ज्यादा क्रेडिट कार्ड आउट हो। भाई सबसे मजे की बात है, ये वाला कार्ड आपका इंस्टेंट अप्रूव होके और वर्चुअल फॉर्मेट के अंदर भी मिल जाता है। लेकिन भाई देखो, जब आप फ्लिपकार्ट कार्ड अप्लाई करने जाओगे तो वहां पे आपके पास माइजोन और नियो के भी ऑप्शन आएंगे। अब देखो, इनमें फायदा यह है कि दोनों कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री मिलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास पड़ा भी हुआ है। इस वाले कार्ड के लिए मेरे को 500 प्लस जीएसटी एनुअल चार्ज देने पड़ते हैं, लेकिन अभी के टाइम में ये आपको बिल्कुल लाइफ टाइम फ्री मिल रहा है। और उसी तरह अगर आप नियो क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हो तो भाई आपको वो लाइफ टाइम के लिए फ्री हो जाता है। और यहीं पे फिर हमारे पास तीसरा ऑप्शन आता है flipkart axis bank credit card का। अब देखो, इस कार्ड के अंदर कोई भी लाइफ टाइम फ्री वाला ऑफर नहीं है, मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूं। ये वाला कार्ड 500 प्लस जीएसटी के साथ पहले भी मिलता था और अभी भी मिल रहा है। तो भाई हमारे पास क्वेश्चन आता है कि हमको फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक चार्जेस वाला कार्ड लेना चाहिए या फिर माइजोन या फिर नियो में से हमको लाइफ टाइम फ्री लेना चाहिए। तो भाई देखो, मैं आपको ना जेन्युइन रिव्यू देता हूं। सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये मेरा माइजोन क्रेडिट कार्ड है। इस कार्ड को मैं पिछले डेढ़ साल से यूज कर रहा हूं। अब देखो यार, आप कोई सा भी कार्ड अप्लाई करो उससे मैं कोई मतलब नहीं रखता, बस मैं अपना जेन्युइन फीडबैक दे रहा हूं। और भाई मैं आपको लिटरली बता रहा हूं, ये बिल्कुल रद्दी कार्ड है। आप इसको रखो या फिर ना रखो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। भाई मैंने इस कार्ड से आज तक एक रुपए का भी प्रॉफिट नहीं उठाया। वहीं पे फ्लिपकार्ट कार्ड के थ्रू मैंने फ्लिपकार्ट पे पांच परसेंट कर करके भाई बहुत ज्यादा कैशबैक अर्न कर लिए हैं। और अगर आपके माइंड में नियो क्रेडिट कार्ड आ रहा है तो भाई उसको भी आप कांटा मार दो, क्योंकि उसके बेनिफिट इससे भी कम है। अब देखो यार, हम कोई क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर रहे हैं तो भाई ऑब्वियस बात है उसके अंदर बेनिफिट होने चाहिए। तो भाई एक बार मैं आपको फ्लिपकार्ट कार्ड के भी बेनिफिट क्लियर कर दूंगा। और अगर आपको उसको चार्जेस से लिए प्रॉब्लम है ना, तो भाई ये भी मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस कार्ड को कैसे लाइफ टाइम के लिए फ्री यूज कर सकते हो। और जब आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करोगे तो वहां पे आपको हजार रुपए का कूपन और एक्स्ट्रा ग्यारह सौ रुपए का अलग बेनिफिट मिल जाएगा। वो मैं आपको वीडियो के अंदर डिस्कस कर दूंगा। तो फिर चलो वीडियो फटाफट स्टार्ट करते हैं। अब देखो भाई, इस कार्ड को अप्लाई करने से पहले मैं आपको इसके बेनिफिट क्लियर कर देता हूं। यहाँ पे आप देख सकते हो इस कार्ड का जो सबसे पहला और सबसे मेन बेनिफिट है वो इसका up to five percent unlimited cashback. इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप इस कार्ड का यूज करके फ्लिपकार्ट के ऊपर कितने की भी शॉपिंग करते हो वहां पे आपको अनलिमिटेड अप टू फाइव परसेंट का कैशबैक दिया जाएगा। देखो भाई, वो शॉपिंग चाहे आपकी एक करोड़ की है तो भी आपको पांच परसेंट का कैशबैक मिलेगा, चाहे वो शॉपिंग आपकी पचास हजार की है तो भी आपको वहां पे पांच परसेंट का कैशबैक दिया जाएगा। और ये कैशबैक तब क्रेडिट होगा जब आपके क्रेडिट कार्ड का बिल जनरेट किया जाएगा, बिल के साथ ही ये सेटल हो जाएगा और जो भी आपका रिमेनिंग अमाउंट होगा वो आपको पे करना पड़ेगा। तो भाई इस तरह से इसका कैशबैक का सिस्टम काम करता है। उसके बाद यहाँ पे आपको ग्यारह सौ रुपए के welcome benefit भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको कुछ कूपन वगैरह मिलेंगे जो कि आपको फ्लिपकार्ट में या फिर मिंत्रा वगैरह में यूज कर सकते हो। और उसके बाद इसका third benefit complimentary lounge access. इसका मतलब ये हुआ कि आपको इंडिया के अंदर इनके कुछ सिलेक्टेड एयरपोर्ट हैं, उन एयरपोर्ट पे इस कार्ड का यूज करके आप सिर्फ दो रुपए के अंदर उनका बफे एंजॉय कर सकते हो। और भाई यहाँ पे तो एक लिमिटेड पीरियड ऑफर भी चल रहा है जिसके अंतर्गत अगर आप ये वाला कार्ड अप्लाई करते हो तो यहाँ पे आपको फ्लैट वन थाउजेंड रुपीज का फ्लिपकार्ट का गिफ्ट वाउचर भी दिया जाएगा। तो भाई अगर आपका कंसर्न था ना यहाँ पे ज्वाइनिंग चार्ज और एनुअल चार्जेस का, तो देख सकते हो हजार रुपए के अंदर आपका दोनों कवर हो जाएगा। और ये वाला वाउचर आपको आपके मेल पे रिसीव हो जाएगा, वहीं से आप अपने फ्लिपकार्ट अकाउंट के अंदर रिडीम कर सकते हो। और उसके बाद आपको यहाँ पे फोर परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिलेगा अगर आप इनके पार्टनर वेबसाइट से इस कार्ड के थ्रू शॉपिंग करते हो। इनके पार्टनर वेबसाइट है Swiggy, Curefit, PVR, Uber, Tata Play या फिर क्लियर ट्रिप। देखो भाई, अगर आप इन वेबसाइट पे शॉपिंग कर रहे हो ना तो आपके पास फ्लिपकार्ट कार्ड जरूर होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑनलाइन में भी और ऑफलाइन में भी 1.5% का कैशबैक भी देखने को मिल जाएगा। और इसके साथ साथ एक्सिस बैंक के इंडिया के अंदर बहुत सारे पार्टनर रेस्टोरेंट हैं, अगर वहां पे भी इस कार्ड का यूज करके अगर आप स्पेंड करते हो तो वहां पे भी आपको 15% तक का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो भाई मैं इसीलिए आपको स्टार्टिंग में कह रहा था कि माइजोन जो आपको लाइफ टाइम फ्री मिल रहा है ना भाई, उससे कहीं ज्यादा इसके अंदर बेनिफिट भरे पड़े हैं। अभी एक बार मैं आपको फटाफट इस कार्ड के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बता देता हूं, उसके बाद हम कार्ड अप्लाई करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो, या तो आप सैलरीड पर्सन होने चाहिए या फिर आप सेल्फ एम्प्लॉयड होने चाहिए। सैलरीड पर्सन के केस में आपकी मिनिमम सैलरी पंद्रह हजार होनी चाहिए या फिर उससे अबव होनी चाहिए, और सेल्फ एम्प्लॉयड के केस में आपकी यहाँ पे मिनिमम इनकम तीस हजार या फिर उससे अबव होनी चाहिए। ध्यान रखना आपकी मंथली इनकम है। अभी एक बार मैं आपको इस कार्ड के चार्जेस भी बता देता हूं। देखो, जब आप इस कार्ड को अप्लाई कर लोगे और जब आपको कार्ड डिलीवर हो जाएगा तो उसके ठीक एक महीने के बाद आपके कार्ड से पांच सौ रुपए काट लिए जाएंगे और उसके बाद आपको उसका बिल पे करना पड़ेगा। तो भाई यहाँ पे तो आपकी ज्वाइनिंग चार्जेस काट लिए गए और ठीक एक साल के बाद आपके कार्ड से पांच सौ रुपए फिर से काटे जाएंगे, जो उसका एनुअल चार्ज रहने वाला है। अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड की मदद से एक साल के अंदर साढ़े तीन लाख रुपए स्पेंड कर देते हो ना, तो वहां पे जो आपके एनुअल चार्जेस हैं वो भी वेव ऑफ कर दिए जाते हैं। लेकिन भाई आप ऐसी बेवकूफी बिल्कुल मत करना, अपने कार्ड से पांच सौ रुपए बचाने के चक्कर में साढ़े तीन लाख रुपए स्पेंड मत करना। देखो भाई, अगर आप दस बीस हजार रुपए स्पेंड कर देते हो एक साल के अंदर ना, तो भी आपके जो पांच सौ रुपए हैं वापस आ जाएंगे कैशबैक के रूप में। तो फिर चलो एक बार मैं आपको फटाफट कार्ड अप्लाई करके भी दिखा देता हूँ। तो देखो भाई, कार्ड अप्लाई करने का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दिया है। हाँ, मैं आपको दो चीज पहले क्लियर करता हूँ। ये कार्ड अप्लाई करने के ना दो मेथड आते हैं। सबसे पहला हम एक्सिस बैंक की वेबसाइट से भी अप्लाई कर सकते हैं और दूसरा हम फ्लिपकार्ट की भी वेबसाइट से अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखना, इन दोनों के अंदर मैं आपको डिफरेंस बता देता हूं, बाकी आपकी मर्जी है किससे अप्लाई करो। एक्सिस बैंक से अगर आप अप्लाई करते हो तो यहाँ पे आपको कार्ड मिलने के चांसेस थोड़े से कम रहते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको जो लिमिट है वो इंक्रीज होकर मिलती है। वहीं पे फ्लिपकार्ट की वेबसाइट पे आपको कार्ड मिलने के चांसेस हल्के से ज्यादा होते हैं, लेकिन वहां पे आपको लिमिट बहुत ही कम देखने को मिलती है। इसलिए भाई मैं तो यही कह रहा हूं, सबसे पहले आप एक्सिस बैंक की वेबसाइट से अप्लाई करना, अगर अप्लाई नहीं हो पाता तब जाके आप फ्लिपकार्ट की वेबसाइट से अप्लाई करना। तो फिर चलो एक बार मैं आपको कार्ड अप्लाई करके दिखा देता हूं। यहाँ पे आप देख सकते हो भाई, वेबसाइट पे आने के बाद आपसे दो चीज पूछी जाएगी कि भाई आप एक्सिस बैंक के ऑलरेडी कस्टमर हो या फिर नहीं हो। मैं यहाँ पे नो सिलेक्ट करता हूँ क्योंकि भाई हो सकता है कि आप भी ना हो। अब इस वाले पेज पे आपको सबसे पहले अपना फोन नंबर फिल करना है, उसके बाद आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डाल देना है, उसके बाद पिन कोड डाल देना। यहाँ पे ये पिन कोड पहले ही वेरीफाई कर लेगा कि भाई आपके एरिया के अंदर एक्सिस बैंक की सर्विस अवेलेबल है या फिर नहीं है। अगर अवेलेबल नहीं होगी ना तो आपको पहले ही रिजेक्ट कर देगा। उसके बाद आपको अपनी एनुअल इनकम फिल कर लेनी है। मेक श्योर करना कि आपकी एनुअल इनकम तीन लाख से अबव होनी चाहिए, बेशक से आपकी हो ढाई या फिर दो लाख, लेकिन भाई डालना यहाँ पे तीन लाख ही, क्योंकि कार्ड मिलने के चांसेस इससे भी बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। उसके बाद आपको अपना कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपको अपनी कुछ पर्सनल डिटेल यहाँ पे एंटर करनी पड़ेगी। तो भाई सबसे पहले name as per your Aadhaar card enter करना है। आपके आधार कार्ड में जो भी नाम हो आप यहाँ पे डाल के सिंपली सबमिट कर देना। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल देनी है। आपको यहाँ पे कैलेंडर दिख जाएगा, उसी कैलेंडर की मदद से। उसके बाद आपको यहाँ पे title, gender, name on desire card, यानी कि जो भी आपको क्रेडिट कार्ड मिलेगा उस पर आप क्या नाम चाहते हो वो नाम आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। उसके बाद आपको मदर नेम और फादर नेम, ये दोनों चीजें डालने के बाद अपना मैरिटल स्टेटस चूज कर लेना कि आप सिंगल हो या फिर मैरिड हो। उसके बाद अब यहाँ पे आपको अपना एड्रेस वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। अब देखो भाई ध्यान से सुनना, यहाँ पे आपको दो तरह के एड्रेस डालने पड़ेंगे। सबसे पहला आपके यहाँ पे रेजिडेंशियल एड्रेस आएगा और दूसरा आपका यहाँ पे ऑफिस एड्रेस फिल किया जाएगा। ध्यान रखना दोनों ही एड्रेस आपके मैंडेटरी हैं। तो यहाँ पे हम सिंपली रेजिडेंस एड्रेस पे क्लिक कर देते हैं, तो वही एड्रेस लाइन वन टू थ्री, उसके बाद एड्रेस लैंडमार्क, अपना पिन कोड, स्टेट और सिटी, ये सारी चीजें फिल करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे अपडेट कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा रेजिडेंस एड्रेस सक्सेसफुल अपडेट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको अपना ऑफिस एड्रेस भी सिलेक्ट कर लेना है, तो भाई ऑफिस लाइन वन टू थ्री, उसके बाद office address landmark, pin code, state और सिटी, ये सारी चीजें भी एंटर करने के बाद आपको सिंपली अपडेट पे क्लिक कर देना है। अब देखो ये दोनों चीजें जैसे आप फिल कर लेते हो ना, तब आपसे पूछा जाएगा कि भाई आप अपना क्रेडिट कार्ड कहां पे डिलीवर करवाना चाहते हो। तो भाई हमने यहाँ पे अपना रेजिडेंस चूज कर दिया। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी कंप्लीट ईमेल आईडी डालनी पड़ेगी, जो भी इनकी टर्म एंड कंडीशन है उसका एक्सेप्ट करके सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे अपनी इंप्लॉयमेंट टाइप चूज करनी पड़ेगी कि भाई आप सैलरी पर्सन हो या फिर आप सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हो। मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड चूज करते हो तो मेक श्योर अपनी मिनिमम इनकम तीस हजार से अबव डालना, और सैलरी चूज करते हो तो यहाँ पे आपकी मिनिमम इनकम पंद्रह हजार से अबव होनी चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे हमने सैलरी चूज करके उसके बाद एनुअल इनकम डालने को कह रहा होगा, ये हमने यहाँ पे तीन लाख डाल दिया। एम्प्लॉयमेंट सेक्टर आपको सिलेक्ट कर लेना है, ऑक्यूपेशन कोड ऑलरेडी रहेगा, आपको कुछ भी छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आपको अपना सोर्स ऑफ फंड यानी कि पैसा आपको कैसे मिलता है, उसके बाद टाइप ऑफ इंडस्ट्री, भाई आपके सामने बहुत सारी इंडस्ट्री आ जाएंगी, उनमें से आप कोई सा भी सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपको अपनी कंपनी का नाम यहाँ पे डालना पड़ेगा कि किस कंपनी के अंदर आप काम करते हो। उसके बाद आपको अपने करंट जॉब के अंदर कितने ईयर हो चुके हैं और भाई आपके पास कितने ईयर का एक्सपीरियंस है, ये सारी चीजें आपको सैलरीड पर्सन के केस में डालनी पड़ेगी। उसके बाद एक बार मैं आपको सेल्फ एम्प्लॉयड का भी बता देता हूं। यहाँ पे आपको अपनी एनुअल इनकम डाल देनी है, उसके बाद ऑक्यूपेशन कोड ऑलरेडी फिल रहेगा, उसके बाद आपको अपना सोर्स ऑफ फंड डाल देना है, भाई हमने यहाँ पे बिजनेस इनकम डाल दिया। उसके बाद नेचर ऑफ बिजनेस, आप कौन सा काम करते हो। उसके बाद आपको अपनी कंपनी का नाम डाल देना है और उसके बाद आपको अपना ऑनर टाइप सिलेक्ट कर लेना है। भाई देखो आप खुद काम करते हो या फिर किसी के साथ पार्टनरशिप के साथ काम करते हो, ये चीजें आपको यहाँ पे बतानी पड़ेंगी। और आपको इस बिजनेस के अंदर कितने साल हो चुके हैं, ये सारी चीज बताने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमको हमारी एलिजिबिलिटी के हिसाब से बहुत सारे क्रेडिट कार्ड ऑफर किए जा रहे हैं। यहाँ पे एग्जांपल के लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, मेरे पास नियो के भी ऑप्शन आ रहे हैं, माइजोन के भी आ रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे क्रेडिट कार्ड आ रहे हैं। अब ये टोटली आपकी मर्जी है कि आप कौन सा कार्ड सिलेक्ट करना चाहते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा और स्लाइड करने के बाद हमको फ्लिपकार्ट कार्ड का ऑप्शन मिल गया है। ध्यान रखना माइजोन और नियो अगर आपका मन हो तो भाई आप ले सकते हो, वरना हम तो यहाँ पे फ्लिपकार्ट को ही टारगेट करने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे आप नो मोर पे क्लिक करते हो, इस क्रेडिट कार्ड के जितने भी बेनिफिट हैं वो सारे आपको मिल जाएंगे, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। उसके बाद इस कार्ड के जो भी चार्जेस हैं वो भी आप देख सकते हो। तो भाई आपको सिंपली यहाँ पे क्रेडिट कार्ड सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आपके यहाँ पे फिल करके इनकी जो भी terms and condition है उसको एक्सेप्ट कर लेना है। और यहाँ पे रेफरल कोड या फिर एम्प्लॉयमेंट आईडी के अंदर आपको कुछ भी फिल करने की जरूरत नहीं है, तो सिंपली आपको लास्ट में सबमिट कर देना है। अब सबमिट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा एक रेफरेंस आईडी जनरेट हो चुका है। अब देखो भाई, जब भी आप अपने क्रेडिट कार्ड के एप्लीकेशन को ट्रैक करना चाहो ना तो इसी आईडी के थ्रू आप ट्रैक कर सकते हो और ट्रैकिंग भी आपको कस्टमर केयर में कॉल लगा के करनी पड़ेगी। तो देखो भाई, हमारा कार्ड अप्लाई करने का काम तो यहाँ पे सक्सेसफुल कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद आपके पास एक वीडियो केवाईसी का भी ऑप्शन आ सकता है। हो सकता है कि अगर आपको ऑनलाइन कार्ड ना मिले ना तो यहाँ पे आपकी दूसरे नंबर पे बता रहा हूं फिजिकल वेरिफिकेशन भी किया जा सकता है। एक्सिस बैंक की तरफ से एक एजेंट आपके घर पे आएगा और वो आपका Aadhaar card, PAN card, address verification सब चीज करके जाएगा और उसके बाद हो सकता है कि आपको क्रेडिट कार्ड का अप्रूवल मिले। लेकिन भाई ऐसा बहुत ही रेयर केस में होता है, जितने भी मैंने कार्ड देखे सारे ऑनलाइन ही बन जाते हैं। अब देखो भाई, प्रोसेस को कंप्लीट कर लेने के बाद यहाँ पे आपको आधे घंटे का वेट करना है, उसके अंदर ही आपको पता चल जाएगा कि आप कार्ड के लिए एलिजिबल हो या फिर नहीं हो। और अगर आप एलिजिबल होते हो तो वहीं पे आपको वर्चुअल कार्ड इशू कर दिया जाता है और पांच से छह दिनों के अंदर जो आपका फिजिकल कार्ड है वो आपके घर पे डिलीवर कर दिया जाता है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो मेरे को किया गया है। और भाई मान के चलते हैं अगर आपका ये वाला कार्ड रिजेक्ट हो जाता है ना तो इस वाली वीडियो पे आप क्लिक करके देख सकते हो कि कैसे मैंने एसबीआई का क्रेडिट कार्ड बिल्कुल जीरो सिविल के अंदर अप्लाई कर लिया था। पूरा प्रोसेस मैंने इसी वीडियो के अंदर आपको बता रखा है।